नमस्कार दोस्तों, क्या हाल चाल, स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल में। और आज के वीडियो में हम बात करने वाले कैसे आप एक marketing strategy क्रिएट कर सकते हैं आपके बिजनेस के लिए in under five minutes. So let's start. ठीक है गाइस, तो हम marketing strategy बनाने वाले हैं आपके बिजनेस के लिए इन अंडर फाइव मिनट्स। तो अगर पेन और पेपर नहीं है तो प्लीज़ ले लेना, because इस वीडियो में हम डायरेक्टली घुसने वाले हैं प्रैक्टिकल स्टफ में। Before getting into the strategy हमें समझना पड़ेगा कि बेसिकली मार्केटिंग क्या होता है, what is marketing, जिससे हम स्ट्रैटेजी बेसिकली क्रिएट कर पाए। Marketing is nothing but a way to get leads. इसके अलावा कोई भी डेफिनेशन आपको अभी समझने की जरूरत नहीं है। मार्केटिंग यानी कि आपके बिजनेस के लिए लीड्स होना चाहिए, इसके अलावा कुछ भी नहीं। इससे सिंपल डेफिनेशन आपको समझ नहीं आएगी। इसके बाद हमें आंसर देना इस क्वेश्चन का जिसका नाम है N P S. What is N P S? आपकी निच यानी कि टारगेट मार्केट क्या है, क्या प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हो आप और क्या सोल्यूशन देने को रेडी हो आप मार्केट को, जिसकी वजह से वो आपका प्रोडक्ट खरीदें, राइट। तो निच, let's say आपका टारगेट मार्केट है होटल ओनर्स, आप होटल ओनर्स की सर्व करते हैं, हेल्प करते हैं let's say to get more business. Problem problem है कि उनके पास क्लाइंट्स नहीं है, राइट। तो ये प्रॉब्लम लिखी आपने। अब लिखिए सोल्यूशन, क्या सोल्यूशन ऑफर करते हैं आप। तो let's say आप फेसबुक एड्स की सर्विसेज उन्हें देते हैं टू हेल्प देम। ये तीन चीज़ें पहले पता करिए, उसके बाद आपकी स्ट्रैटेजी क्रिएट होती है। अब ये चीज़ पता करने के बाद आपको दो चीज़ें पता लगानी पड़ेगी उस पर्टिकुलर निच के बारे में या टारगेट मार्केट के बारे में, जिसका नाम है डेमोग्राफिक्स और साइकोग्राफिक्स। तो बेसिकली डेमोग्राफिक्स का मतलब ये होता है कि उनकी फिजिकली क्या चीज़ें हैं जो आपको जाननी पड़ेंगी। फॉर एग्जाम्पल, एक हो गई एज, एक हो गई सिटी कहाँ रहते हैं वो, एक हो गया उनकी इनकम कितना कमाते हैं वो, ठीक है। ये सब डेमोग्राफिक्स होते हैं। आपको ऐसे पाँच छः सात आठ पॉइंट ढूंढने पड़ेंगे, गूगल कर सकते हैं तो आपको दिख जाएंगे एग्जैक्टली Demographic पॉइंट्स। और दूसरी चीज़ आपको ढूंढनी पड़ेगी साइकोग्राफिक पॉइंट्स, यानी कि क्या उनकी साइकोलॉजी चलती है किसी भी चीज़ को खरीदने से पहले, यानी कि उनके बिलीफ सिस्टम्स क्या है, वो सोचते कैसे हैं, या फिर उनका जॉब डिस्क्रिप्शन कैसा है, या फिर उनका फैमिली नेचर या फैमिली में लोग कौन कौन है और वो किस तरीके से सोचते हैं, या फिर उनका रिलीजन क्या है या उनकी कास्ट क्या है, या ये सब चीज़ें भी इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि हमें समझना पड़ेगा कि आपका कस्टमर सोचता किस तरीके से। तो गूगल करिए डेमोग्राफिक्स और साइकोग्राफिक्स और आपको बेसिकली मिल जाएंगे एग्जैक्टली वो पॉइंट जिनको आपको मेंशन करना है आपके कस्टमर के बारे में। अब आपकी जो थर्ड स्टेप है उसमें बेसिकली आपको क्रिएट करना है एक Itching offer. Itching offer यानी कि क्या होता है? Itching offer यानी कि ऐसा ऑफर जिस ऑफर को सुन के आपका कस्टमर कहे कि हाँ, ये मेरी छोटी सी खुजली है जो आप जो आप आ, सुधार सकते हैं मेरी लाइफ में, एक छोटी सी प्रॉब्लम है, एक छोटी सी फ्रस्ट्रेशन है जो आप मुझे सॉल्व कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, एक होटल ओनर की एक नॉर्मल सी फ्रस्ट्रेशन हो सकती है client registering online, right. For example, बहुत सारे अभी तक होटल्स रजिस्टर यूज़ करते हैं, तो हम उसको ऑनलाइन ले जाने की हेल्प कर सकते हैं। तो उसके लिए आपने क्या किया, उसके लिए आपने एक फ्री वीडियो क्रिएट किया, वीडियो ट्रेनिंग क्रिएट करी, जिससे कि आप होटल ओनर को भेज सकें और उन्हें बोल सकें यार ये फ्री वीडियो ट्रेनिंग हमने क्रिएट करी है जिससे आपकी हेल्प हो सकती है, इसको देखें, अगर आपको लगता है कि हम कुछ और हेल्प कर सकते हो बताइएगा। ये वीडियो आप बेसिकली अपने टारगेट मार्केट को भेजने वाले हैं। इस पर्टिकुलर चीज़ को मार्केटिंग की लैंग्वेज में बोलते हैं लीड मैग्नेट, यानी कि एक ऐसी चीज जिससे लीड अट्रैक्ट हो, लीड का मैग्नेट, एक ऐसी चीज जिससे लीड अट्रैक्ट हो हमारे पास, उस चीज को लीड मैग्नेट कहते हैं। तो आपने बेसिकली अपने एक लीड मैग्नेट क्रिएट किया। लीड मैग्नेट क्रिएट होता है Itching offer पे। आपके मार्केट का क्या Itching offer है ये आपको पता लगाना पड़ेगा। अगर क्वेश्चन है तो कमेंट्स में डाल दो, I try to answer most of them कि आप अपना लीड मैग्नेट क्या बना सकते हैं, राइट। Itching offer क्रिएट करने के बाद आपका लीड मैग्नेट तैयार हो जाएगा। इस लीड मैग्नेट को तैयार करने के बाद आपको एक चीज चाहिए जिसका नाम है Landing Page. Landing Page यानी कि एक ऐसा पेज, यानी कि एक वेबसाइट टाइप या एक फॉर्म टाइप जिसपे लोग आएंगे और लोग आने के बाद अपना नाम, नंबर और ईमेल आपको देंगे, जिससे आप अपनी लिस्ट बनाएंगे, email list, customer list, lead list, जो भी आपको बोलना हो। और उसके बाद आप अपनी वीडियो ट्रेनिंग, जो ये वाली ट्रेनिंग थी आपने जो सोचा था, ये भेज पाएंगे अपने कस्टमर्स को। Got it. तो Landing Page जरूरी है, लीड मैग्नेट जरूरी है। अगर कंफ्यूजन है Landing Page कैसे बनता है तो ऊपर एक वीडियो दिख जाएगा आपको, उस पर क्लिक करके देख सकते हैं। अगर कंफ्यूजन लीड मैग्नेट कैसे बनता है कि कैसे बनाऊं, ई बुक कैसे बनाऊं, वीडियो ट्रेनिंग कैसे बनाऊं, तो ऊपर आपको एक लिंक दिख जाएगी, उस पर क्लिक कर दीजिए और आप लीड मैग्नेट देख सकते हैं। मैंने सारी चीज़ें ट्राई करी हैं फ्री में देने के लिए। अगर ईमेल्स लिखने में प्रॉब्लम है तो ऊपर लिंक है, उस पर ईमेल्स भी लिख सकते हैं कैसे लिखना है। चलिए, तो बेसिकली आपने क्या क्या तैयार कर लिया, आपने एक Landing Page तैयार कर लिया है जिसके साथ आपकी लिस्ट तैयार होगी। उसके पीछे आपने एक लीड मैग्नेट तैयार कर लिया है। आपको एग्जैक्टली पता है डेमोग्राफिक्स क्या है, साइकोग्राफिक्स क्या है, आपको पता है कि निच कौन सी है, प्रॉब्लम क्या है, सोल्यूशन कौन सी सॉल्व कर रहे हैं हम। और आ, आपने बेसिकली अपनी marketing strategy का ये जो चीज़ क्रिएट करी है, यहाँ से लेकर यहाँ तक जो ये आपका Landing Page है और ये जो आपका लीड मैग्नेट है, ये है बेसिकली आपकी marketing strategy. अब एक चीज़ आपको सॉल्व करनी है और वो चीज़ का नाम है Traffic, यानी कि इस पेज पर आप होटल ओनर्स को लाएंगे कैसे, कितने होटल ओनर्स ला सकते हैं आप, कितनी जल्दी, जितने होटल ओनर्स लाएंगे उतनी लीड्स क्रिएट होंगी, जितनी लीड्स क्रिएट होंगी उतनी सेल्स हो सकती है। तो अब आपको फिगर करना है एक ही चीज़ जिसका नाम है Traffic. अगर आप चाहते हैं मैं इस पे एग्जैक्टली वीडियो बनाऊँ, क्योंकि ये वीडियो फिर बहुत लंबा हो जाता, अगर आप चाहते हैं मैं इस पे एक एग्जैक्टली वीडियो बनाऊँ Traffic पे कि how do you control traffic, traffic आता कैसे है, क्या डिफरेंट तरीके से, ऑर्गेनिक क्या है, पेड क्या है। If you want a video like that, comment traffic. If I get twenty comments on this video which says traffic, T R A F F I C, तो मैं एग्जैक्टली वीडियो बनाऊंगा Traffic के ऊपर, जिससे आप अपने Landing Page पे और Traffic ला सकें। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो ऐसे काफ़ी सारे वीडियोस इस चैनल पे भरपूर है। आप चाहे तो इस साइड अगर दोनों साइड में देखेंगे तो आपको वीडियोस दिख जाएंगे और सब्सक्राइब बटन दिखेगा, तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। इससे बेसिकली मुझे मोटिवेशन मिलता है आपको हेल्प करने का। और लाइक ज़रूर करना वीडियो को, क्योंकि आपके लाइक करने से यूट्यूब को लगता है कि ये वीडियो काम का है और वो दूसरे लोगों तक उस वीडियो को पहुंचाता है। शेयर करिए अपने फ्रेंड्स से जिनका marketing business है, जिनका कोई भी बिजनेस है, उन्हें marketing strategy क्रिएट करनी है। I hope this video help. See you in the next one.